क्या आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हो गए हैं, या फिर आपकी आंखों की चारों तरफ झुर्रियाँ पड़नी स्टार्ट हो गई हैं, या फिर आपकी आंखें अंदर की ओर धंसने लगी हैं? तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए है। आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, क्योंकि मैं इसमें आपको बहुत ही अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन, टिप्स और आसान सी रेमेडी बताऊंगी, जिसको यूज़ करने के बाद आपकी आंखों के काले घेरे एकदम से दूर हो जाएंगे। जी हाँ, आज हम बात करेंगे dark circles के बारे में। आंखों के काले घेरे हो गए हैं, अगर आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो मैं आपको बहुत ही आसान सी आज घरेलू रेमेडी बताऊंगी और इससे ही आप अपने dark circles की प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन मिलती है, मुझे सपोर्ट मिलती है। इसको यूज़ करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी आंखों के काले घेरे हमेशा के लिए छूमंतर हो जाएंगे, फिर आपको लाइफ में कभी भी नहीं होंगे। मगर उसके लिए आपको मेरी टिप्स जो मैं आपको बताऊंगी वो फॉलो करना ज़रूरी है। इससे आपके dark circles हमेशा के लिए आपके चेहरे से गायब हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, पहले हम रेमेडी देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना है और आपको कैसे अपनी आंखों पर इसे यूज़ करना है। इसको बनाने के लिए आपको चाहिए एक पोटैटो यानी कि आलू और एक कुकुम्बर यानी कि खीरा। आपको इन दोनों को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और इसको ग्रेट करके इसका जूस निकाल लेना है। आप देख सकते हैं कि मैं इसे कस कर कर इसका जूस निकालूंगी। आप चाहें तो मिक्सी की हेल्प भी ले सकते हैं। मिक्सचर में इसे ग्राइंड कर कर इन दोनों चीज़ों का जूस अलग-अलग निकाल लीजिए। मैंने पहले खीरे का जूस निकाल लिया है, अब मैं आपको आलू का जूस निकाल कर दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और भी अच्छी अच्छी और यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। और पास वाले बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। हमने इन दोनों को अच्छी तरह से कस कर लिया है। अब मैं इसका जूस निकाल लूँगी छन्नी की हेल्प से। आप चाहें तो कोई कॉटन का कपड़ा भी ले सकते हैं, उसमें खीरे और आलू को डालकर इस तरह से उसका जूस निकाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पर छन्नी का यूज़ कर रही हूँ। फ्रेंड्स, ये जो रेमेडी बनकर तैयार होगी ना, इससे आपकी आंखों की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। जिनकी आंखों पर सर्दियों में डैंड्रफ आना स्टार्ट हो जाती है पलकों पर, वो भी इससे दूर होंगे और आपकी आंखें एकदम से, आंखों को आराम मिलेगा। इस रेमेडी को यूज़ करने से आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब आपको लेना है एक क्लीन बाउल, इसमें ऐड कर लीजिए पहले आप खीरे के जूस को, एक चम्मच खीरे का जूस ले लीजिए। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे आलू का जूस। आपको इसको भी एक चम्मच के करीब आलू का जूस इसमें ऐड कर लेना है। पोटैटो जूस हमारी स्किन पर जो भी कालापन है, दाग धब्बों के निशान है, उसे क्योर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है एक से दो चम्मच के करीब एलोवेरा जेल। आपको दो चम्मच के करीब इसमें एलोवेरा जेल ऐड कर लेनी है ताकि ये थिक पेस्ट बनकर रेडी हो जाए। एलोवेरा जेल डालने से ही ये थिक होगा। फ्रेंड्स, एलोवेरा जेल आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। आप इसे डेली यूज़ कर कर अपने आईज़ के नीचे सो भी सकते हो। और नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच शहद का। इन चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और किसी डिब्बी में इस सीरम को निकाल लीजिए। आप देख सकते हैं कि हमारा कितना अच्छा dark circle remove सीरम बनके रेडी हो चुका है। अब आपको इसे अप्लाई कैसे करना है अपनी आंखों के नीचे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। उससे पहले मैं आपको एक और तरीका बताऊंगी जिससे कि आपकी आंखों के dark circle remove होने में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। उसके लिए आपको एक टोनर तैयार करना है, जिसके लिए आपको लेना है एक क्लीन बाउल और आप इसमें दो से तीन विटामिन ई ऑयल के कैप्सूल ऐड कर लीजिए। अगर आपके पास विटामिन ई ऑयल है तो आप एक चम्मच के करीब विटामिन ई ऑयल इसमें ऐड कर दीजिए। अगर नहीं है तो आप कैप्सूल यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं वीडियो में इस तरह से आपको इस बाउल के अंदर विटामिन ई कैप्सूल ऐड कर देने हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा, आपकी स्किन को हील करेगा, आपकी आंखों के नीचे जितने भी धूल मिट्टी है, पॉल्यूशन है, उसे रिमूव करने में आपकी हेल्प करेगा। लो फ्रेंड्स, हमारा टोनर बनके हो चुका है रेडी। अब आपको इसे किसी बॉटल में निकाल कर रख लेना है और इसे डेली मॉर्निंग और नाइट टाइम इसे अपनी आंखों के नीचे अप्लाई करना है। इससे भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो अब मैं आपको जो हमने सीरम बनाया था, क्रीम बनाई थी, उसको कैसे अपनी आईज़ के नीचे अप्लाई करना है और कितने टाइम तक इसे लगा कर रखना है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ।
तो फ्रेंड्स, आपने दोनों चीज़ों को रेडी कर कर आप रूम टेम्परेचर में रख सकते हो 10 से 15 दिन तक, ये ख़राब नहीं होंगे। आप चाहे तो सीरम को फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हो, बट टोनर को आप बाहर ही किसी बोतल में भरकर रख लीजिए। तो अब आप देख लें कि आपको सीरम को कैसे अप्लाई करना है अपनी आंखों के नीचे। सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है और इस तरह से थोड़ी सी क्रीम लेकर उसे अपनी उंगलियों से वार्म करना है और फिर आईज़ के नीचे इस तरह से अप्लाई कर लेना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आपको बिल्कुल हल्के हाथों से आपकी आईज़ के नीचे मसाज करनी है 2 से 3 मिनट के लिए। रात भर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें। इसको डेली यूज़ करने से आप देखेंगे कि आपके काले घेरे कुछ ही दिनों में गायब हो गए हैं। इसको, इससे आपकी आंखों को बहुत ही आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, अगर आपके पास दिन में भी टाइम है तो आप इसे दिन में भी अप्लाई कर सकते हो। आपको इस क्रीम को अपनी आंखों के नीचे 2 टाइम अप्लाई करना है, मॉर्निंग में और इवनिंग में। तो आप इस बात का ध्यान रखें, जो मैंने आपको टोनर बताया है आपको भी इसे अप्लाई करना है इन दोनों चीज़ों को। तो आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी आंखों के kale ghere एकदम से गायब हो गए हैं, जैसे कोई जादू हो गया हो। आपकी आंखें एकदम से क्लियर और एकदम से साफ दिखाई दे रही हैं, उन पर कोई भी काला निशान, काले घेरे नहीं है। इस सीरम से और इस जो हमने टोनर बनाया है इससे आपकी अंडर आइज dark circles तो दूर होंगे ही, साथ अगर आपकी आंखों पर पफीनेस की प्रॉब्लम है तो ये उसे भी रिड्यूस हो जाएंगी। इससे आंखों की स्किन अगर धंसने लगी है वो भी एकदम से ठीक हो जाएगी। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और नेचुरल तरीका है, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट इसमें यूज़ नहीं किया गया है जो आपकी आंखों के लिए नुकसानदायक हो। ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी आपको प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे साथ कमेंट ज़रूर शेयर करना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। इस वीडियो के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thanks for watching, take care, bye bye.